हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं लापोध में पॉजिटिव से ग्रामन घरों में दुपके प्रशासन दिखा तेस रास्ते सील 6 अप्रेल सुमेटपूर उपकंड के लापोध गाउ में मांगिलाल कुमावत के पॉजिटिव मिलने के बाद ग्रामन घरों में दुपके हैं गाउं के उपकंड अधिकारी राजे इंदर सिंग में दल ने सील कर दिया है गाउं में सरपन श्रीमती ममता कमर भी गाउं में उपकंड अधिकारी से सोधिया के सानिद्य में चिकित्सकों से सर्वे करवाया जा रहा है तहसीलदार जवाहर राम चौधरी, विकास अधिकारी नारायन सिंग, तक तकड़ पुलिस्थाना अधिकारी हरजी राम, ब्लोग कारेकरम प्रबंदक, प्रमोध किरी आदिके सानिद्य में रास्ते सील कर दिये गए है चीज ग्रामिनों से सुमेर पुर रेफर किया गया है हाद्य सामगरी के लिए विकास अधिकारी नारायन सिंग को जिम्यदारी सौपी गई है उपकंड अधिकारी एवं चिकित्सा कर में पॉजटिव मांगिलाल के संपर्क में आये लोगों से बातचीत कर आईसोलेट के लिए सुमेर पुर रेफर किया गया आगामी दिनों तक गाउं को सील किया गया गलियों में सन्नाटा रहा गाउं निवासी मांगिलाल के बीते एक सप्ता में संपर्क रहने वाले विभिन गाउं के चिकित्सा टीम गाउं में सैनिटाइजर करवाया गया गौर्दलब है कि धोला के बाद लापोद निवासी मांगिलाल दूसरा पॉजिटिव मिलने से उपकंड प्रशासन अलर्ट हो गया जागरुक टेवी से बात करते हुए उपकंड अदिकारी सुमेर पुर राजे इंद्र सिंग से सो दिया इन्होंने ये बात कही लापोद गाउं और इसके आसपास के इन किलोमेटर के एरिया को कंटेनमेंट जोन और साथ किलोमेटर का परीवी चेत्र है उसको बफर जोन के रूप में प्रतिशिद्ध चेत्र गोशिद किया जा चुका है जागरुक टेवी से बात करते वे ब्लॉग कारिक्रम प्रबंदक प्रमोद गीरी सुमेरपूर इन्होंने ये कहा सुमेरपूर से जागरुक टीवी की रिपोर्ट करते जागरुक बबिल इन्होल ब्लॉग को फसके वे मरा जσα से जागरुक झाल आभावग है रुषक पासी लोग जागक है